नमस्कार साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम 30 जनवरी 2023 का सेकंड शिफ्ट का पेपर लेके आए हैं, जिसमें आज हम पढ़ेंगे मैथमेटिक्स। साथियों, जितने भी मैथ के क्वेश्चन इसमें पूछे गए इस पेपर में सभी क्वेश्चनों को करेंगे। इससे पहले हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, सामान्य हिंदी और तथा सीटेट का प्रथम पेपर के जितने भी यह बाल विकास शिक्षा शास्त्र, हिंदी और जितने भी सब्जेक्ट हैं सभी की वीडियो बना चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। साथियों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक तथा शेयर कर दें। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस से। साथियों, इकतीस में पूछा है, एक विषम भिन्न को निरूपित करने वाली स्थिति की पहचान कीजिए। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। नीचे चार ऑप्शन ये दे रखे हैं, इनमें सही आंसर क्या है। साथ ही इकतीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी सात के को, को पांच सदस्यों में समान रूप से विभाजित करना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस। बत्तीस में पूछा है, निम्नलिखित में से किसका सत्य होना आवश्यक नहीं है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। बत्तीस का सही आंसर क्या होगा। साथियों, बत्तीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। इसमें दो पूर्णांकों को घटाने के लिए हमें उनके संख्यात्मक मानों का अंतर ज्ञात करके उसमें बड़े संख्यात्मक मान वाले पूर्णांक का चिन्ह लगाना पड़ता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तैतीस। तैतीस में साथियों ये आपको भिन्न है, भिन्न सॉल्व करनी है, यानी दो सही दो बट्टे दो सही एक बट्टे दो को लिख लेंगे, दो दूनी चार एन पाँच बट्टे दो, पाँच बट्टे दो लिख जाएगा और डिवाइड है तो ये इंटू हो जाएगा, डिवाइड का डिवाइड ऐसे लगा लेते हैं हम, पाँच एक पाँच छः सात आठ, आठ बट्टे पाँच हो जाएगा ये, आठ बट्टे पाँच हो गया ये। तो इसे अब हम क्या करेंगे, इसको इंटू में चेंज करेंगे, पाँच बट्टे दो इंटू ये हो जाएगा कितना, पाँच बट्टे आठ, तो हो जाएगा आपका पच्चीस बट्टे सोलह। तो इसमें कौन सा है पच्चीस बट्टे सोलह, एक से नौ बट्टे सोलह कम है। तैतीस का सही आंसर क्या होगा साथियों, तैतीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा सोलह एकन सोलह, सोलह और नौ कितने हो जाएंगे पच्चीस से अधिक, यानी ये आंसर ऑप्शन नंबर चौथा इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, चौंतीस में पूछा है निम्न गुणनफलों में से किससे प्राकृतिक संख्या प्राप्त होती है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना सॉल्व करने पर। निम्न गुणनफलों में से किससे प्राकृत संख्या प्राप्त होती है। साथ ही चौंतीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी तीन इंटू पाँच बट्टे तेरह से प्राकृतिक संख्या प्राप्त होती है, क्योंकि इसमें कोई माइनस का चिन्ह नहीं है इसलिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि सभी पॉजिटिव संख्या प्राकृतिक संख्या होती हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस में पूछा है पाँच दशमलव जीरो तीन पाँच की संगत मिश्रण भिन्न है। इसमें मिश्रण भिन्न पूछी है तो हम पाँच को पाँच दशमलव जीरो तीन पाँच को संगत मिश्रण भिन्न कैसे बनाएंगे, यानी दशमलव हटाएंगे तो यहाँ कितने हो जाएंगे, एक दो तीन, एक हज़ार हो जाएंगे। तो अब इसे सॉल्व करेंगे तो इसे सॉल्व करने पर इसे काट देंगे, पाँच से इतने ये कटेगा आपका कितने, पाँच से कट जाएगा, पाँच एक पाँच जीरो और पाँच सत्ते पैंतीस, जीरो और आपके सात, पाँच सत्ते पैंतीस, जीरो पाँच एक पाँच बट्टे पाँच दूनी दस, ये दो सौ बार ये हो गया आपका। तो ये आपका कितने का, दो दूनी चार, सॉल्व करने पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी पाँच सही सात बट्टे दो सौ, यानी ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा इसमें। पैंतीस का कौन सा आंसर हो जाएगा, पैंतीस का तीसरा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस में पूछा है त्रिभुज एबीसी में ए बी बराबर ए सी है तथा भुजा ए बी को डी तक इस प्रकार पढ़ाया बढ़ाया गया है कि कोण C B D equal to एक सौ पचास डिग्री है, तब कोण बी ए सी बराबर है। नीचे चार ऑप्शन देखते हैं साथियों, सॉल्व करने पर इनमें से सही आंसर क्या होगा छत्तीस का। साथियों छत्तीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा इसमें, यानी एक सौ बीस डिग्री। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस। सैंतीस में पूछा है किसी त्रिभुज एबीसी की भुजा बीसी पर डी एक बिंदु इस प्रकार है कि ए बी ए डी लंब बी सी और B C B D equal to D C है, तब नीचे चार ऑप्शन रखें, चार ऑप्शनों में से सही आंसर क्या होगा सैंतीस का। साथ ही सॉल्व करने पर सैंतीस का सही आंसर क्या होगा, सॉल्व करने पर सैंतीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस।
अड़तीस में पूछा है, एक कागज पर सिमी रेखाएं एल, एम और एन इस प्रकार खींची गई हैं, एल एम पर लंबा है और एन एम पर लंब है। तो नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। अड़तीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों अड़तीस का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। तो एल और एन समांतर हैं, यानी एल एम पर लंब है, एल एम पर लंब है और एन एम पर लंब है, एन एम पर लंब है, तो एल और एन समांतर हो जाएंगे, यानी ये आपकी दोनों समांतर हो जाएंगी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस। उनतालीस में पूछा है, किसी भी त्रिभुज के लिए सममित रेखाओं की संभावित अधिकतम संख्या है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, उनतालीस का सही आंसर आपको बताना है। साथ ही उनतालीस का सही आंसर क्या हुआ? उनतालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी तीन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस। चालीस में पूछा है, बाबूराज एक कागज की सीट पर दो रेखा रेखाखंड ए बी और पी क्यू खींचता है। यदि ये दोनों रेखाखंड दोनों ओर कितना भी विस्तृत करने पर कभी भी परस्पर नहीं मिलते हैं, तो ए बी और पी क्यू निम्न दो भाग हैं, यानी दो रेखा खींची जाती हैं, ये ए बी और एक ये एक है आपकी पी क्यू। साथ ही इन दोनों को कितना भी खींचा जाए, कितना भी लंबा किया जाए, परंतु ये इतना गैप तो फिर भी रहेगा, क्योंकि ये समांतर रेखाएं हैं। ये सीधी ऐसे चली जाएगी आपकी, ये आपकी ऐसे चली जाएगी ऐसे करके, तो ये थोड़ा टेढ़ी बन गई है, ये ऐसे करके चली जाएगी आपकी, ये कभी ना मिलने वाली रेखाएं हैं। तो इनमें से सही आंसर क्या होगा? चारों में से चालीस का, चालीस का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, क्योंकि ये एक समांतर रेखाएं हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतालीस। इकतालीस में पूछा है, किसी आयताकार खेत की लंबाई और चौड़ाई में अनुपात दस अनुपात तीन है। खेत के चारों ओर बारह प्रति मीटर की दर से बाड़ा लगाने की लागत बासठ सौ चालीस रुपये है। खेत का क्षेत्रफल क्या है मीटर स्क्वायर में बताइए। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, साथ ही सॉल्व करके सही आंसर आपको बताना है, इसका क्षेत्रफल क्या होगा।
साथ ही इकतालीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी सॉल्व करने पर बारह हज़ार इसका क्षेत्रफल आएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस। बयालीस में पूछा है, मान लीजिए कि एस और एस दो समांतर ऊंचाइयों के दो बेलन, ऊंचाइयों के बेलन हैं, यदि एस का व्यास एस डैश के व्यास का दोगुना है तो एस का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। बयालीस का सही आंसर क्या होगा। साथ ही बयालीस का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी एस डैश के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का दोगुना है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तैतालीस। तैतालीस में पूछा है, सोबिन के पास दो समकोण त्रिभुज हैं जिनमें से प्रत्येक का क्षेत्रफल सिक्स एम स्क्वायर है और कर्ण पाँच सेंटीमीटर है। भुजाओं की लंबाइयाँ पूर्ण संख्याओं में हैं। वह उन्हें इस प्रकार व्यवस्थित करता है कि उनके कर्ण संपाती हों तथा परिणामी आकृति एक आयत बने, तब इस आयत का परिमाप है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। तैतालीस का सही आंसर क्या होगा। साथियों तैतालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी चौदह सेंटीमीटर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस में पूछा है, दो पासों को फेंका जाता है तथा उन पर आई संख्याओं को जोड़ा जाता है। यदि यह ज्ञात है कि आई हुई ये दोनों संख्याएं भिन्न भिन्न हैं तो इसकी क्या प्रायिकता है कि प्राप्त योग बारह है। नीचे चार ऑप्शन रखें, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। चौवालीस का सही आंसर क्या होगा। साथियों चौवालीस का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी जीरो। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। पैंतालीस में पूछा है, निम्न आंकड़ों पर विचार कीजिए। नौ, सात, इकतीस, छब्बीस, सत्तावन, अड़तालीस, बीस, पाँच और सात। जांच करने पर पाया गया कि एक प्रेक्षण अड़तालीस गलत था तथा उसे चौरासी से बदल दिया गया, तब खाली स्थान का के मान वही रहेगा। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। पैंतालीस का सही आंसर क्या होगा। साथ ही पैंतालीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी बहुलक और माध्यक। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीस। छियालीस में पूछा गया है, यदि टू और ये सवाल दे रखा है तो आपको ये सवाल सॉल्व करना है, यानी three y plus eight upon two का मान क्या होगा। सॉल्व करने पर इसका सही आंसर क्या आएगा। ये है आपका टू वाई प्लस फाइव, इस ये हो जाएगा आपका टू वाई प्लस के पाँच दूनी दस इक्वल टू और ये हो जाएगा तीन दूनी छः माइनस के छः और प्लस का ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस के और थ्री वाई, तो ये हो जाएगा आपका कितना, वाई को इधर में ले जाएंगे, वाई को इधर में लाएंगे तो सिक्स को इधर ले जाएंगे, दस प्लस के छः इक्वल टू थ्री वाई ये प्लस के प्लस के नहीं आएगा, ये इधर को आएगा तो आपका ये माइनस हो जाएगा माइनस के टू वाई, तो यहाँ वाई का मान हो जाएगा आपका सोलह और वाई का मान इसमें रख देंगे, इसमें रख देते हैं यानी थ्री वाई प्लस के एट अपॉन टू, तो सोलह का वाई का मान सोलह रख देंगे, तीन इंटू सोलह प्लस के आठ अपॉन दो, सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस और आठ कितने हो जाएंगे छप्पन, छप्पन बट्टे दो और तो ये हो जाएगा तेरह। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। सैंतालीस में पूछा है यदि x minus y equal to पाँच और x square plus y square equal to तिरपन है तथा x और y धनात्मक हैं तो x square minus y square का मान क्या है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों सैंतालीस का ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा इसमें सॉल्व करने पर, यानी पैंतालीस सही आंसर आएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। अड़तालीस में ये सवाल दे रखा है, साथ ही इसे सॉल्व करना है आपको। तो ए का मान ज्ञात कीजिए, इसमें ए का मान ज्ञात करना है आपको, क्योंकि इसे और इसे सॉल्व करने पर ये दे रखा है तो इसका इंटू इसमें करेंगे तो सभी का सॉल्व करने पर इसका सही आंसर क्या आएगा। साथियों अड़तालीस को सॉल्व करने पर नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर अब आपको बताना है। अड़तालीस का सही आंसर क्या आएगा। साथियों अड़तालीस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी माइनस के बारह आएगा इसमें। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचास। उनचास में पूछा है कोई दुकानदार सौ बल्ब दस रुपये प्रति बल्ब की दर से खरीदता है, उसने इन सभी बल्बों को बेचकर पच्चीस परसेंट लाभ अर्जित करने का निर्णय लिया। यह परिकल्पना करते हुए सभी बल्ब बिक जाएंगे, परंतु उसने देखा कि उनमें से दस बल्ब खराब हैं जिन्हें बेचा नहीं जा सकता है। उसके उसने शेष बल्बों को चौदह प्रति बल्ब की दर से बेच दिया। तब उसे नीचे चार ऑप्शन रहेंगे, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना। उनचास का सही आंसर क्या होगा।
साथ ही उनचास का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी प्रत्याशित धनराशि से दस रुपये अधिक प्राप्त हुए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास। पचास में ये संख्या दे रखी है आपको बराबर है, यानी इसका सभी का गुणनखंड करेंगे, यानी इसे x का गुणनखंड करेंगे, इसमें एक्स जेड माइनस के एक्स स्क्वायर माइनस के एक्स वाई प्लस के वाई जेड माइनस के वाई स्क्वायर माइनस के एक्स वाई माइनस के एक्स जेड माइनस के वाई जेड प्लस के जेड स्क्वायर। साथ ही इसे पूरा सॉल्व करने पर, यानी x का एक्स वाई सभी को पद को जोड़ने पर पचास का सही आंसर क्या आएगा, पचास का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी ये आएगा आपका माइनस के एक्स स्क्वायर माइनस के टू एक्स वाई माइनस के जेड स्क्वायर माइनस के वाई स्क्वायर, ये आपका सही आंसर आएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्यावन। इक्यावन में पूछा है, एक शिक्षक ने विद्यार्थियों से रामानुजन संख्या को दो घन संख्याओं के योग के रूप में व्यक्त करने के लिए विभिन्न तरीकों को ज्ञात करने के लिए कहा। यह कार्य शिक्षक के प्रयास को दर्शाता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही क्वेश्चन नंबर इक्यावन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही इक्यावन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी विद्यार्थियों में सृजनात्मक चिंतन को बढ़ाना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बावन। बावन में पूछा है, निम्नलिखित प्रश्नों की तुलना कीजिए। ये कहता है, यदि तीन यूएस डॉलर का मान 180 भारतीय रुपए के बराबर है तो कितने भारतीय रुपए 21 यूएस डॉलर के बराबर होंगे? बी कहता है, एक वृत्ताकार पथ पर जोया और रजनी एक बराबर गति से भाग रहे हैं। जोया ने पहले भागना शुरू किया और उसके जब नौ चक्कर हो गए थे तब रजनी ने तीन चक्कर हुए थे। जब तक रजनी के पंद्रह चक्कर होंगे तब तक जोया के कितने चक्कर पूरे हो जाएंगे? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। बावन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही सॉल्व करने पर इसका सही आंसर बावन का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी ए प्रश्न समानुपात पर आधारित है, बी के लिए योग और व्याकलन की ज्ञान की आवश्यकता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरपन।
तिरपन में पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा गणित रूप से प्रतिभाशाली विद्यार्थियों का गुण है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं। ये कहता है आपका पैटर्न का पता लगाने और गणितीय अवधारणाओं के बीच संबंध बनाने में सक्षम। बी कहता है विश्लेषण करने, तर्क करने और सामान्यीकरण करने की क्षमता दिखाते हैं। सी कहता है औपचारिक कलन विधियों का उपयोग करते हुए पुस्तक में दिए गए सभी अभ्यास कार्य को हल करते हैं। डी कहता है गणितीय समस्याओं और पहेलियों को सुलझाने में आनंदित होते हैं। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। तिरपन का सही आंसर क्या होगा। साथियों तिरपन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। इसमें इसमें ए, बी और डी ऑप्शन सही होंगे आपके। ए, बी और ऑप्शन नंबर डी सही होंगे, इसमें आपका सी गलत होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवन। चौवन में पूछा है योगात्मक संकलनात्मक मूल्यांकन के लिए निम्न में से कौन सा लक्षण है। ये कहता है एक निर्देशात्मक इकाई के अंत में छात्रों के अधिगम का मूल्यांकन करना। बी कहता है छात्रों को उनके प्रदर्शन के स्तर को दर्शाने के लिए प्रतिशत या किसी अन्य रूप से ग्रेड देना। सी कहता है शिक्षण और अधिगम की गतिविधियों को सुधारने के लिए अधिगम की प्रक्रिया के दौरान उपयोग किया जा सकना सकता है। नीचे चार ऑप्शन रखें, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना। चौवन का सही आंसर क्या होगा। साथियों चौवन का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, जिसमें ए और बी ऑप्शन सही होंगे। जिसमें ए और बी ऑप्शन सही होंगे। ये कहता है एक निर्देशांक इकाइयों के अंत में छात्रों को अधिगम का मूल्यांकन कराना। भी कहता है छात्रों को उनके प्रदर्शन के स्तर को दर्शाने के लिए प्रतिशत या किसी अन्य रूप से ग्रेड देना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचपन। पचपन में पूछा है आंकड़ों का प्रबंधन का विषय बढ़ाने के लिए कक्षा सात अध्यापक श्री जसवंत ने सर्वेक्षण आधारित परियोजना दी, जिसका शीर्षक बाजरा बाजार और गणित है। अध्यापक का लक्ष्य है। नीचे चार ऑप्शन रखें, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। पचपन का सही आंसर क्या होगा। साथ ही पचपन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी गणित को छात्रों के दैनिक जीवन से जोड़ने और आंकड़ों को संग्रह संग्रह के बारे में जानकारी देना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन।
छप्पन में पूछा है, गणित का कार्यविधिक ज्ञान कलन विधि को समझने और उसे प्रयोग में लाने पर आधारित है, परंतु गणित में लचीलेपन का संबंध है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर क्या होगा? साथ ही छप्पन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, एक से अधिक विधि द्वारा प्रश्न को हल करने की क्षमता। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तावन। सत्तावन में पूछा है, क्षेत्रमिति मेंसुरेशन इकाई की दैनिक योजना में निम्नलिखित विशिष्ट उद्देश्य सम्मिलित हैं। विद्यार्थी गणित के अनुप्रयोगों को समझने में समर्थ हो जाएंगे, यह विशिष्ट उद्देश्य। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर बताना। सत्तावन का सही आंसर क्या होगा? साथियों सत्तावन का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी अनुप्रयुक्त है क्योंकि उद्देश्य अस्पष्ट और ठीक से परिभाषित नहीं है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन। अट्ठावन में पूछा है, शिक्षिका एक त्रुटि रहित सिक्के को 20 बार उछालती है तो उसे 8 चित्त और 12 बार पट मिलता है। इस स्थिति को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थी द्वारा दिए गए निम्नलिखित उत्तरों में से कौन सा उत्तर सही है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। 58 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 58 का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी चित्त और पट आने की आदि आदि प्रायिकता का अर्थ यह नहीं है कि सिक्का उछालने पर भी उस उन्हें हमें बिल्कुल 50% चित्त या पट ही मिले। अगला next question, question number 59। 59 में पूछा है, एक शिक्षक ने देखा कि उसकी कक्षा का 11 वर्ष का छात्र विभिन्न प्रकार के चतुर्भुज को भिन्न वर्गों में वर्गीकृत कर सकता है, परंतु उसे अपपत्ति एक चतुर्भुज के अंत कोणों का योग 360 डिग्री होता है को समझने में कठिनाई हो रही है। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक परिकल्पना के अनुसार छात्र खाली स्थान में है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर 59 का सही आंसर क्या होगा? साथ ही 59 का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 60। 60 में पूछा है, बीजगणित पर एक इकाई के पूरा होने के बाद एक शिक्षिका समस्या समाधान और विवेचन तर्कण कौशल का विद्यार्थियों का आकलन करने के लिए एक रूब्रिक विकसित करने का निर्णय लेती है। निम्नलिखित में से कौन सा रूब्रिक कथन रूब्रिक के सम्मिलित करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? ए कहता है समस्या को सुलझाने से पहले समझना, बी कहता है उत्तर सूची में से उत्तरों को जांचना और उसके अनुसार रणनीति विकसित करना, सी कहता है गणितीय कथनों को तार्किक गणित प्रगति में निर्मित करना। और डी कहता है शब्दों यानी तस्वीरों और अंगों के प्रयोग से विचारों को केवल लिखकर समझना। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर बताना है। साठ का सही आंसर क्या होगा? साथ ही साठ का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, जिसमें ए और सी ऑप्शन सही होंगे। यानी ए और सी ऑप्शन, ए में कहा है समस्या को सुलझाने से पहले समझना, सी में कहा है गणितीय कथनों को तार्किक प्रगति में निर्मित करना। साथियों, इस पेपर में गणित के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे हमने सभी सॉल्व कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो फिर वीडियो को लाइक, शेयर, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।